नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं भावनगर के काठियावाड़ में। आइए जानते हैं किस प्रकार से यहाँ पर आप जाफराबादी बफेलो परचेस करते हैं, कर सकते हैं, कौन सी ब्रीड होती है, कितना मिल्क का प्रोडक्शन होता है और किस प्रकार से रेट होते हैं, बॉडी का स्ट्रक्चर क्या होता है, कौन कौन से वो टिप्स होने चाहिए जिसके कारण हम अच्छी बफेलो का परचेस यहाँ पर सही रूप में सिलेक्शन कर पाएँ ताकि दूध का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें और डेयरी फार्म के क्षेत्र में हम सक्सेस हो सकें। तो दोस्तों आज हमारे साथ सर है यहाँ के। नमस्कार सर, क्या नाम है अपना?
रघु भाई
आ, क्या एड्रेस है यहाँ का?
भावनगर जिला सीहोर तहसील और गांव नेसड़ा।
अच्छा आ, सर ये बताएं कि ये कौन सा एरिया है?
या काठियावाड़ प्योर तलाजा जंगल की भैंस मिलती है यहाँ।
अच्छा आ, आप कितने समय से ये बिजनेस करते आ रहे हैं?
तलाजा। हम तो परदादा से परदादा चार पीढ़ी से।
चार पीढ़ी से करते आ रहे हैं।
हाँ चार पीढ़ी।
आपको कितना समय हुआ है?
बस कभी बीस बाईस साल से मैंने भी किया चालू किया इनके।
अच्छा हाँ, कौन सी ब्रीड, कौन सी नस्ल बफेलो में मिलती है सर यहाँ पर?
जाफराबादी प्योर प्योर जाफराबादी।
प्योर में। हाँ सर ये बताएं कि अगर जाफराबादी हम खरीदें तो प्योर जाफराबादी और एक क्रॉस में कुछ अंतर हमें बता सकते हैं आप?
एक इसमें की गिर क्रॉस भी आती है और जाफराबादी भी आती है, एक मुर्रा क्रॉस भी आती है, पर दूध में सब भैंस ये सक्सेसफुल रहती है यहाँ की।
जी। अच्छा।
हाँ, जाफराबादी भैंस काठियावाड़ की।
जाफराबादी काठियावाड़ की।
इसमें
हाँ सर ये बताएं कि कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कितना कर देती है अगर अच्छी अवेयरनेस हो, अच्छे डाइट प्लान हो तो?
जो बड़ी भैंस लो एक लाख पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार तो टाइम का दस लीटर दूध दे सकती है एक टाइम का।
जी। अच्छा। हाँ जितना आप बताते हैं इतना दूध करती है या सिर्फ इतना बताते हैं आप लोग?
नहीं, एमपी में तो बहुत भैंस गए हैं।
कहाँ कहाँ गई है एमपी में आपकी भैंसें?
अमजरा मोहन भाई के वहाँ गए हैं और सब सारे इलाके में, धार जिला में, एमपी में, सब इंदौर जिला में, हरसोला में, सब दूर एमपी में बहुत गए हैं।
सब दूर जाती है।
और फर्स्ट भी हमारी आई है और सेकंड भी हमारी आई, इनाम लाई है वहाँ।
जी। आ, इंदौर पुरस, पुरस्कार होता है।
जो अमजरा में, हाँ, इंदौर में पुरस्कार में हमारी भैंस सबसे फर्स्ट में वो आई है।
अच्छा।
दस ग्यारह लीटर सौ ग्राम में भी आई है और एक सेकंड में भी हमारी जाफरी आई है एमपी में।
सर आप जा, अगर प्योर जाफरी है तो उसके कुछ गुण बता सकते हैं कि जाफराबादी के बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है वो इस प्रकार से होता है, उसकी जांच, उसको परखे कैसे हम?
जा जाफराबादी भैंस होता है ना, उसका सिंग सिंगोटी नहीं रहती।
जी।
जो मुर्रा को जो सिंग सिंगोटी रहती है ना, सिंग सिंगोटी रहती है ना, ऐसी ऐसी इसकी सिंग सिंगोटी नहीं रहती, इतनी सफाई नहीं, बिल्कुल ये दूध में एक नंबर रहेगी।
हाँ। अच्छा।
दूध में तो इनकी रिकॉर्ड कोई तोड़ नहीं सकता।
हाँ सर ये बताएं कि ये लोग बोलते हैं कि ये समय से हीट पर नहीं आती, प्रेग्नेंट नहीं होती, एक बार ख़रीदने के बाद इसमें काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है, तो ये किसानों की और डेयरी फार्मों फार्मरों की किस प्रकार की मानसिकता है, वो किस बेस पे ये बात करते हैं?
वो वो बात क्या है, ये भैंस तीन महीना में कभी हीट पे नहीं आए, ये साल भर दूध दे, साल भर दूध देने से बाद हीट पे आएगी।
अच्छा।
तो वो जो मुर्रा पिलता है उनको तीन चार महीना में हीट पे आई जाए तो उनको ऐसा लगे कि हीट पे नहीं आई रही, पर ये दूध नहीं छोड़े लंबा समय तक।
जी। इसका कारण क्या होता है कि ये लेट हीट पे आती है?
वो तो गई इसकी, ये इसके तो शरीर बहुत ज़्यादा रहता है ना बड़ा, हाँ बॉडी बहुत बड़ी रहती है तो इतनी जल्दी थोड़ी दूध छोड़ दे।
इसकी बॉडी का स्ट्रक्चर बड़ा है, सारे न्यूट्रिशन पर्याप्त मिलेंगे तभी वो हीट पर आएगी।
हाँ हाँ हीट पे आएगी, इनको जो खुराक जो चाहिए वो जब दो तब दूध छोड़ेगा।
सर ये बताएं कि अगर हम दोनों टाइम का 12 लीटर की अगर जाफराबादी की बात करें तो उसका रेट वाइज कितना होना चाहिए?
एक टाइम का दस लीटर ग्यारह लीटर की भैंस लो तो एक लाख चालीस पैंतालीस हज़ार की तो भैंस लेना पड़े। इसमें भी जाफराबादी में मीडियम भी मिलती है, ऐसो नहीं एक सब डेढ़ डेढ़ लाख की मिलेगी।
जी।
इसमें भी टाइम का सात लीटर, दो, दो टाइम का चौदह लीटर वाली भी मिलती है, नब्बे पंचानवे एक लाख से हेरमेर में भी मिलती है।
अगर दोनों टाइम का बारह लीटर करने वाली है तो उसका रेट क्या हो सकता है?
ऐसी पिचासी नब्बे मिल जाए ऐसी भैंस, नई पाड़ी मिल जाए।
अच्छा, कितने परसेंट प्योरिटी होती है?
बस ये जाफराबादी प्योर गुण वाली थे।
गुण वाली होती है।
हाँ, गुणवंतापुर।
सर ये आप जैसे यहाँ से भैंसें बेचते हैं या सेल करते हैं, उसके बाद में किसान को आप पूरा डाइट प्लान समझाते हैं कि यहाँ क्या खिलाया जाता है, वहाँ क्या खिलाना है, ट्रांसपोर्टेशन के बाद में क्या क्या हमें उसकी सावधानियाँ रखना है, इस प्रकार की जैसे कोई समस्या क्रिएट हो तो उसमें फिर आप कॉल उठा के बराबर रिस्पॉन्स करते हैं?
हाँ। हम इसका फ़ोन आया तो हम इसको सब सारी डिटेल देते थे कि भैया जाफरी भैंस है, सूट थाने में थोड़ी देर लगेगी, यहाँ हमारे ज्वार की कड़ भी खिलाते हम, वहाँ जाके तो गेहूँ का आने मसूर का आने सब वहाँ खिलाते थे हम, पशु आहार खिलाते हम, यहाँ भी ज्वार की कड़बी और मूंगफली का बगदा ऐसे खिलाते।
जी।
थोड़ा सेंस में आठ दस दिन लगे।
खलियों में क्या खिलाते हैं, दानों में खलियों?
कपास खिली, कपास खिली और टोपरा की खली, हाँ टोपरा मिक्स, टोपरा की खिली और मिक्स दान, तुवेर, तुवेर की सुनी, अड़द की सुनी।
टोपरा मीन्स? अच्छा, दोनों। सर ये यहाँ से जाने के बाद कितने दिनों बाद दूध पे लग जाती है?
पंद्रह बीस दिन तो लगेगी सही ताजे जने।
पंद्रह बीस दिन।
हाँ, पंद्रह बीस दिन अंदर से पूरा मेल निकल जाए, अंदर से जो कचरा वो निकल जाए, बाद में दूध पे आएगी।
जी। बताएं कि यहाँ से ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा पूरी आपकी रहती है?
हाँ, हम यहाँ से पहुँची घर तक पहुँचाने के लिए।
अच्छा, पूरी रिस्क रहती है।
हाँ, पूरी रिक्स रहती है। कभी कभी इसमें कहीं भी आफत आए तो हम आधी रात से वहाँ इसको पहुँच जाता है।
अच्छा, यदि जैसे आपने जो कमिटमेंट यहाँ किसान को किया है कि भाई इतना दूध का प्रोडक्शन करेगी, इस प्रकार की बफेलो, किसी प्रकार की कोई समस्या क्रिएट होती है तो आप उसमें क्या फिर सुविधाएं करते हैं?
आप जो हम तो इनको बोलते हैं कि भैया ये इतना लीटर दूध देगी, अब इनको जो जो लेने आए इनको भी बोलते हैं कि ये भैंस मत लो, ये भैंस फेल निकलेगी, हमको थोड़ा मालूम रहता है तो हम इसको समझाते हैं कि ये भैंस मत ले जाओ, ये भैंस ले जाओ।
जी। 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 जी।
पर हम बोले ऐसा करे तो हम इनको पूरी देखभाल करके संभालते इसका।
जी। हाँ सर, ऐसा तो नहीं कि एक बार माल बेच दिया उसके बाद कोई रिस्पॉन्स नहीं?
नहीं, ऐसा तो नहीं रहता, नहीं ऐसा रहता तो लोग आएगा कहाँ से? और अब जो भैंस ले जाएगा दूध देगा तो पैसा बनेगा तो देगा ना दूध वाले, दोबारा आएगा नहीं।
बिल्कुल सही कहा। बनेगा, दोबारा आएगा।
पहले एक बार में तो कहीं अपन नहीं होता।
अच्छा सर, यहाँ से भैंस ले जाने के बाद में एक फार्मर को क्या-क्या सावधानी रखना चाहिए?
सावधानी तो पहले जो जनी थकी भैंस को रहेगा उसको पहले तो पंद्रह बीस दिन बाद गुड़ तेल सब खिलाना पड़ेगा, अंदर से वो उबाल के उकाड़ा करके खिलाएगा तब वो दूध पे आएगी।
जी। जी।
और जो ताज़ी भैंस को थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, इसको अलग से खाना पीना, जब रोटेशन बन जाए बाद में तो लाइन में बंद हो तो चलेगी ना।
जी। बिल्कुल।
अब
हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं किस प्रकार से रेट होते हैं, कितना प्रोडक्शन करती है, अब क्या बॉडी का स्ट्रक्चर होता है। हम वीडियो में आगे आपको वीडियो में भैंसें दिखाते हैं। हाँ दोस्तों, आप वीडियो में भैंस देख पा रहे हैं। हाँ सर, ये बताएं कि कौन सी ब्यात में बच्चा दिया है इसने?
ये दूसरा पेट में जड़ने वाली है।
अच्छा, दूसरा पेट में जनने वाली है।
हाँ, दूसरा पेट में जनी है अभी, जनी थके नहीं थे, चार पाँच दिन हुआ है।
अच्छा, कितने दिन हो गए हैं? घुमाते जाओ, चार पाँच दिन हो गए हैं।
हाँ, चार पाँच दिन है।
सर ये बताएं अभी कितना दूध है इसके पास रेडी?
आठ लीटर तैयार है, तैयार दूध है।
आठ लीटर तैयार है। कौन सी ब्यात में बच्चा दिया है?
दूसरा पेट में, दूसरा पेट में
दूसरा पेट में। कितना इस बार दूध करने वाली है ये?
दस लीटर, हाँ नौ से दस लीटर करती है करती है।
दस लीटर। जितना बोलते हो आप लोग इतना करती है या फिर किसानों के यहाँ पर जाने के बाद कम होता है?
अभी आठ लीटर पौने आठ लीटर दूध अभी नाप लेना तुम टाइम का।
अच्छा।
आठ लीटर दूध नाप ही लेना अभी। जाफराबादी प्योर है अभी छः दांत है दांते नहीं मिली।
अच्छा सर ये बताएँ कि इसकी फैट जो है वो कितनी आती है?
नौ से दस।
नौ से दस फैट आती है।
हाँ नौ फीट तो पक्का में आती है। जब ताज़ी रहती है तो आठ फीट आता है और जब बाकड़ी हो जाती है तब नौ दस फीट रहता है। समझा?
हाँ हाँ सर ये बताएँ कीमत की अगर बात की जाए तो एकदम एक्चुअल जो सही साठ रेट है वो क्या है इसका एक मार्केट रेट?
वो कीमत इसका तो जो डेढ़ लाख एक लाख साठ मांगेगा पर हमारा अंदाज पे एक लाख तीस पैंतीस की भैंस वो बिकेगी।
इतने में हो जाएगी और हो सकता है बार्गेनिंग।
हाँ हो जाएगी। हाँ बस वो इतने की भैंस तो है ही वो।
हाँ क्योंकि वीडियो के माध्यम से लोग जुड़ते हैं, ऐसा ना हो उनके साथ गलत हो,
नहीं वह जा नहीं नहीं जाफरी भैंस का ऐसा पैसा तो कहीं है कि वो देना ही पड़ेगा समझा?
देना ही पड़ेगा। हाँ सर हम ये जो देख पा रहे हैं दूसरी जो बफेलो आपकी है, ये कौन सी ब्यात में बच्चा दिया है इसने?
ये आई हुआ दूसरा में दे।
ये भी दूसरा में।
ये भी दूसरा में दे दूसरा बेट का।
काफ़ी बॉडी का स्ट्रक्चर बड़ा है, हेल्थ काफ़ी है, बॉडी वेट मेंटेन किया हुआ है।
हाँ तो भी दूसरे में। इसकी बॉडी तो बहुत बनती है कहीं एक ये सर्विस लंबी रही नहीं ना वजह से समझा?
अच्छा।
देखो इसमें सफ़ाई देख जो दुआ गाला की ने सब भैंस की और शरीर का जो जो शरीर का चौड़ाई ने सब है समझा?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। एकदम बिल्कुल बॉडी का चौड़ाई है, पीठ की चौड़ाई है।
आगे से पीछे तक आगे से पीछे तक समझा?
भैया दो तीन राउंड घुमाओ। हाँ। अच्छा आ, इस बार कितना दूध करने वाली है ये?
ये नौ लीटर टाइम का देगी। आवा दे नौ लीटर टाइम का देगी।
नौ लीटर नौ लीटर टाइम का करने वाली है।
हाँ टाइम का नौ लीटर।
अच्छा पिछली ब्यात में किस कितना दिया है इसने?
पहला वेत में आठ लीटर था।
आठ लीटर दिया था।
पहला पेट में आठ लीटर दूध दिया था। समझा?
हाँ सर यहाँ पर क्या खिलाते हैं कि इतने बॉडी वेट हो जाता है और काफ़ी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा रहता है?
कपास खली खिलाते और मूंगफली का बगदा जुआर और हरा खिलाते समझा?
क्या एज होगी इसकी? क्या एज क्या होगी?
हरा खिलाते।
उम्र क्या होगी सर इसकी?
उम्र बस सात साल।
सात साल।
हाँ।
सर इसकी अगर रेट की बात की जाए तो एकदम सही रेट
सही रेट तो एक पच्चीस तीस में खुटी जाए, बीस पच्चीस तीस।
एक पच्चीस तीस में।
हाँ।
ये बताएँ कि ये कौन सी ब्यात में बच्चा देने वाली है?
ये तीसरा में जड़ने वाली हाँ।
तीसरे में जनने वाली है। कौन से जंगल की है ये?
या तलाजा जंगल की।
अच्छा
समझा? तलाजा और महुआ जंगल की हमारे यहाँ फ़र्स्ट में आती है, समझा?
तीसरी ब्यात में बच्चा देने वाली है तो दूसरी बार में कितना प्रोडक्शन किया है इसने?
हाँ तीसरा वेट में। सात लीटर, साढ़ा सात लीटर टाइम का दिया था।
अच्छा इस बार कितना करने वाली है तीसरे में?
आठ लीटर दूध देगी टाइम का।
आठ लीटर देगी।
हाँ।
ये जाफराबादी है, प्योर जाफराबादी है।
प्योर जाफराबादी। हाँ।
सर अगर रेट की बात की जाए तो एकदम सही दाम क्या होगा इसका?
एक एक लाख दस ग्यारह हज़ार में ये मिल जाएगी।
अच्छा अभी कितने दिन इसको रह गए हैं?
एक लाख दस ग्यारह, एक दस ग्यारह। बस अब आठ दस दिन में जड़ने वाली है।
आठ दस दिन में जनने वाली है।
जड़ने वाली है।
हाँ सर अगर कोई जैसे प्रेग्नेंट भैंस लेता है या बफेलो लेता है तो किसी प्रकार की कोई समस्या ट्रांसपोर्टेशन में?
इसमें अपने और जो ट्रांसपोर्ट है इसमें इसमें कांटा की और दुआ की गारंटी रहती थन की गारंटी रखते हैं।
अच्छा सर ये जो वीडियो में हम भैंस देख पा रहे हैं कौन सी ब्यात में बच्चा दिया है इसने?
दूसरा में दे, दूसरा में।
दूसरे में दिया है। काफ़ी अडर की क्वालिटी बहुत शानदार है, बॉडी का स्ट्रक्चर, आठ लीटर तैयार दूध है।
हाँ दादा आठ लीटर तैयार दूध है। हाँ आठ लीटर तैयार अभी।
अभी कौन सी ब्यात में बच्चा दिया है?
दूसरा में जनी, दूसरा में दी।
दूसरे में दिया है। अभी एक टाइम का आठ लीटर दे रही है।
एक टाइम का आठ लीटर, तीन टाइम नाप लेना।
ये भी कौन से जंगल की है, काठियावाड़?
बस यह काठियावाड़ी भैंस है सब, समझा।
अच्छा हाँ सर ये बताएँ कि इस बार अगर सही डाइट प्लान सही खुराक रही तो कितना दूध दे सकती है?
दस लीटर दूध देती है भैंस टाइम का।
दस लीटर।
फैट भी अच्छा बैठता है, फैट भी इसका नौ फैट, आठ फैट, नौ फैट बैठता है।
सर
और दूध की क्वालिटी भी अच्छी रहती है।
सर सही दाम की बात की जाए तो
सही दाम इसका तो लगेगा एक पच्चीस तक बिक जाएगा, एक लाख बीस पच्चीस तक छूटेगी वो।
बिल्कुल सही दाम की बात की जाए।
कम से कम पच्चीस से कम नहीं मिलेगी।
अच्छा।
जाफराबादी भैंस है ना इसलिए। और ये गुजरात में और भी भैंसा मिलती है पर ये जंगल की बात अलग रही यार।
ऐसा?
हाँ।
ठीक है। दोस्तों देखा आपने किस प्रकार से एक से बढ़कर एक बॉडी का स्ट्रक्चर वाली बफेलो आपने आज हमारे साथ रघु भाई जी के साथ देखी। आ, सर आपने समय निकाला हमारे चैनल पर आए और इतनी अच्छी बफेलो हमारे दर्शकों को दिखाई उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ, धन्यवाद।